हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। तो दोस्तों फाइनली आज आप लोग का हिंदी का एग्जाम हो चुका है। अभी हम लोग देखने वाले हिंदी का आंसर की। जल्दी से फटाफट से मिला लीजिए और एक काम कीजिए, आपके जितने सारे दोस्त हैं सभी को शेयर कर दीजिए ताकि सभी को अपना अपना मिला ले। जी आप फटाफट से हर एक ग्रुप, अपना Telegram group, व्हाट्सएप ग्रुप या फिर दोस्तों का ग्रुप जहाँ शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग मिला ले और कितना नंबर आ रहा है कमेंट करके सभी लोग बोलिएगा। चलिए देखते हैं क्या क्या सवाल है और आप लोग का बहुत अच्छा अच्छा बहुत आसान सवाल आया था। चलिए आप लोग का दोस्तों ये गद्यांश दिया हुआ है, गद्यांश को पढ़ लेना। अभी क्यों आप लोग तो एग्जाम में पढ़ चुके हो, चलो आंसर मिलाओ। पहला सवाल, गाछ वृक्ष का क्या अर्थ होता है दोस्तों? तो गाछ वृक्ष का अर्थ होता है पेड़ पौधे, यानी कि ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है, गाछ वृक्ष के क्या नहीं होते दोस्तों? तो गाछ वृक्ष के दांत नहीं होते, ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा। अगला सवाल है, गाछ वृक्ष किसके द्वारा माटी से रसपान करते हैं? तो ये दोस्तों जड़ के, हाँ जड़ के द्वारा माटी से रसपान करते हैं। आप लोग गद्यांश पढ़े होंगे, खाली मिला लो किसका कितना सही आ रहा है, ठीक है, कमेंट करके जरूर बोलना। और मैथ के लिए रेडी रहो, मैथ का धुआंधार वीडियो आने वाला है। पेड़ कब मर जाता है दोस्तों? तो चार का तीन सही हो जाएगा, पानी न मिलने पर, ठीक है। नेक्स्ट पांच नंबर देखो क्या बोल रहा है, पांच नंबर आप लोगों का है, आ, धनुष से छूटा हुआ बाण क्या करता है दोस्तों? तो धनुष से छूटा हुआ बाण लक्ष्य भेदता है, पांच का एक सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छह नंबर क्या है आप लोगों का, लक्ष्य के पथिक कंटकों को क्या मानते हैं? लक्ष्य के पथिक कंटकों को क्या मानते हैं दोस्तों? तो छह का सही उत्तर हो जाएगा, फूल मानते हैं कंटकों को। अगला सवाल सात नंबर, बाल रवि की किरणें कैसी होती है? तो बाल रवि की किरणें दोस्तों स्वर्ण होती है, तो तीन सही हो जाएगा, सात का तीन। आठ नंबर देखो क्या बोल रहा है, कहाँ तक पहुंचे बिना पाथिक को विश्राम नहीं करना चाहिए? कहाँ तक पहुंचे बिना पाथिक को विश्राम नहीं करना चाहिए? तो दोस्तों मंजिल यानी लक्ष्य तक पहुंचे बिना, आठ का दो सही हो जाएगा, लक्ष्य तक पहुंचे बिना पाथिक को विश्राम नहीं करना चाहिए, ऑप्शन दो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नौ नंबर देखिए, जो कि व्याकरण से स्टार्ट हो रहा है आप लोग का। जिस वाक्य में कर्ता और क्रिया उपस्थित हुआ कौन सी क्रिया होती है? जिसमें कर्ता और क्रिया होता है, ठीक है, जिसमें कर्म नहीं हो रहा है तो वो अकर्मक हो जाए, कर्ता और सिर्फ क्रिया रहेगा तो क्या हो जाएगा? अकर्मक हो जाएगा, कर्म रहेगा तभी सकर्मक हो पाएगा, तो ऑप्शन एक सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग क्या है, आ, बच्चा पुस्तक पढ़ रहा है, कौन क्रिया है? तो बच्चा पुस्तक क्या पढ़ रहा है? पुस्तक, तो सकर्मक क्रिया हो जाएगा। जो मेरा क्रिया का वीडियो देखिए एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ा होगा। किसान खेत जोत रहा है, इसमें क्रियापद क्या है? तो ये जोत रहा है, इसलिए आप लोगों को एक भी व्याकरण ने नहीं छोड़ा था। जो व्याकरण का वीडियो देख के गया पूरा का पूरा नंबर उठाया होगा व्याकरण में, ठीक है। कौन सा बाइक का अकर्मक क्रिया का उदाहरण है? रमेश हंस रहा है, हंस रहा है, क्या हंस रहा है? कोई जवाब मिल रहा है? नहीं ना, तो बारह का एक सही हो जाएगा, बारह का एक। चलिए आगे देखते हैं, तेरह नंबर इधर हो गया सारा, चलो बहुत बढ़िया, दस का दो, हाँ सही है, चलो आठ का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बारह नंबर, कौन सा बाइक हो गया? अंबर का अर्थ होता है वस्त्र और दूसरा, अंबर का एक अर्थ वस्त्र होता है, दूसरा क्या होता है? तो दूसरा दोस्तों तेरह का एक हो जाएगा, आकाश हो जाएगा। निम्न में से कौन श्वेत का अनेकार्थी शब्द नहीं है? श्वेत मतलब दोस्तों होता है सफेद, उजला और सफेदी, लेकिन श्याम जो है नहीं है। ये सवाल भी आप लोगों को मैंने पढ़ाया था। निम्न में से कौन सा शब्द समुच्चय बोधक अव्यय शब्द है? तो समुच्चय बोधक दोस्तों अथवा हो जाएगा, पंद्रह का तीन। नेक्स्ट देखिए, पता नहीं वह डैश चला गया तो पता नहीं हुआ कब चला गया, अव्यय भराएगा। अव्यय भी मैंने पढ़ाया था, जो अव्यय को देखा है दोस्तों बिल्कुल अव्यय को मारा होगा। शिक्षक चाहते हैं कि उनके विद्यार्थी अच्छा बने, या कौन बाइक चाहते हैं कि, तो क्या हो जाएगा, मिश्र बाइक का हो जाएगा ना। आठ नंबर देखो क्या है, प्रतिदिन कौन सा समस्या, प्रतिदिन दोस्तों प्रति यहाँ पर अव्यय प्रति जुड़ा है ना, तो प्रतिदिन हो जाएगा आप लोग का अव्यय भाव समास, यानी अठारह का एक सही हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं, निम्न में से बहुव्रीहि समास कौन है दोस्तों? बहुव्रीहि समास जिसमें भगवान का नाम आता है, मैंने कहा था, तो ये हो जाएगा क्या, लंबोदर हो जाएगा। तेरह का उन्नीस का तीन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल क्या है, आ, पक्षी आकाश में उड़ेंगे यह कौन वाच्य है? पक्षी आकाश में उड़ेंगे यह कर्तृवाच्य हो जाएगा, बीस का एक सही है। चलिए पाठ्यपुस्तक की तरफ चलते दोस्तों। पाठ्यपुस्तक का बहुत आसान सवाल आया था, ये बालगोविंद भगत के चैप्टर से लिया, लिया गया था, जो आप लोग का है, आप लोग का बालगोविंद भगत किसका बेटा था तो दोस्तों? वो आप लोग वहाँ पर एक बेटा था उनका सिर्फ, ठीक है, एक ही बेटा था उनका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बालगोविंद भगत का बेटा कैसा था? तो सुस्त और बोदा सा था, बाईस का चार सही हो जाएगा। अगला सवाल, फादर बुल्के की मृत्यु किस रोग से हुई दोस्तों? तो फादर बुल्के की मृत्यु जहराबाद से हुआ था, आपको पहले ही बता चुके हैं हम। विधान का क्या अर्थ है दोस्तों? यहाँ सोचना होता है विधान का मतलब नियम, ठीक है, आप लोग क्वेश्चन में पढ़ोगे उसके अनुसार नियम हो जाएगा, ठीक है, उसकी उसके लिए यह नियम क्यों, जिसके अतिरिक्त कुछ और नहीं था उसके लिए इस जहर का विधान क्यों। चलिए अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट आप लोग का पच्चीस नंबर, गोपियों की दशा किस वृक्ष पक्षी के समान हो गई? तो हारिल के पक्षी, हारिल के पक्षी के समान हो गई थी। यहाँ नंद नंदन किसे कहा गया दोस्तों? तो यहाँ नंद नंदन कृष्ण को कहा गया है, कृष्ण भगवान को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोलता है, घेर घेर और घराघर धराहर, तो यह पद्यांश किस कविता से लिया गया है दोस्तों? उत्साह से लिया गया है ना, तो उत्साह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कभी बादल को क्या घेरने को कह रहा है? पूरा आकाश घेरने को कह रहा है कभी बादल को, ठीक है। अगला सवाल देखिए क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन उनतीस नंबर बोल रहा है, कैप्टन कौन था दोस्तों? तो आपको एक चश्मे वाला का पार्ट याद ही है कि स्वयं प्रकाश नेताजी का चश्मा, तो चश्मे बेचने वाला को ही कैप्टन बोला जा रहा था। लेखक ने खीरा खाने से क्यों इनकार कर दिया दोस्तों? तो खीरा क्योंकि अपने आत्मसम्मान की रक्षा के लिए, लखनवी अंदाज, लखनवी अंदाज दिखा रहा तो लेखक भी अपना अंदाज दिखा दिए। तीस का एक सही हो गया। और इकतीस में बिस्मिल्लाह खां क्या बजाते थे दोस्तों? तो बिस्मिल्लाह खां सहनाई बजाते थे, यानी इकतीस का तीन नंबर सही हो जाएगा। लेखिका मन्नू भंडारी का बचपन किस शहर में बीता दोस्तों? तो वो हो जाएगा अजमेर शहर में बीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, परशुराम के गुरु कौन थे दोस्तों? परशुराम के गुरु कौन थे? शिव भगवान थे, यानी तैतीस का जो है एक नंबर सही हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं, चौंतीस नंबर, कवि नागार्जुन मैथिली में किस नाम से प्रतिष्ठित हैं दोस्तों? तो वो यात्री नाम से प्रतिष्ठित है, दो नंबर सही हो जाएगा। ये एक नया सवाल था। मृगतृष्णा का अर्थ क्या दोस्तों? ये छलावा होता है, ठीक है, मृगतृष्णा मतलब छलावा होता है। नेक्स्ट देखिए, मुख्य गायक की आवाज़ कैसी थी दोस्तों? तो मुख्य गायक की जो आवाज़ है वो चट्टान जैसी भारी थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भोलेनाथ के सिर में क्या थे दोस्तों? तो भोलेनाथ के सिर में लंबी लंबी जटाएं थी। और अगला सवाल है हम लोग का, कभी कभी बच्चे किसका जुलूस निकालते थे? तो बारात का जुलूस निकालते थे, ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है उनचालीस नंबर सवाल देख लीजिए क्या बोल रहा है, जॉर्ज पंचम की लाट कहाँ स्थित है दोस्तों? तो ये आप लोगों का दिल्ली में स्थित थी, ठीक है, इंडिया गेट जो कि दिल्ली में है वहाँ स्थित थी। और अगला सवाल हम लोग का है, गंगटोक नगर किस राज्य की राजधानी है? पढ़ा चुके हैं, ये सिक्किम की राजधानी है दोस्तों। हिंदी का एग्जाम में कितना आ रहा है, चालीस में से आपका किसका कितना आ रहा है जरूर कमेंट कीजिएगा। चालीस में आपका किसका कितना आ रहा है, ठीक है, चालीस में सभी लोग कमेंट करना। और एक काम जरूर करना, सभी को शेयर कर दो, क्योंकि इसके बाद आप लोग का मैथ का धुआंधार तैयारी होगा। मैथ का धुआंधार तैयारी अगर करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ज्यादा से ज्यादा सभी को शेयर कर दो, सभी को एग्जाम अच्छा जाए। जिस प्रकार आप लोग का सोशल साइंस का गया, हिंदी का गया, बाकी का भी एग्जाम अच्छा जाना चाहिए। बस आप लोग पढ़िए, मेहनत कीजिए, चंद दिन बचे हुए हैं, अपने माता पिता का नाम रोशन करने के लिए मेहनत करने में जुट जाइए, ताकि एग्जाम का रिजल्ट जो है बिल्कुल शानदार हो, जबरदस्त हो, जिंदाबाद हो। और दोस्तों आप सभी को ही कमेंट कर रहे हैं सर हम लोग का स्कूल आए, हम लोग का स्कूल आए। दोस्तों हम अकेले तो सभी के स्कूल नहीं जा सकते हैं ना, और स्कूल दूर दूर भी है। तो दोस्तों आप सभी एक काम कर सकते हो, आप सभी अपना ग्रुप के साथ, जो भी आपका दोस्त का ग्रुप है या आप अकेले जो भी हो, एक ग्रुप के साथ या फिर अकेले में एक वीडियो बना करके आप मुझे वो सेंड कर सकते हो। इंस्टा तो आप इंस्टाग्राम में मुझे सेंड कर देना या फिर टेलीग्राम में वो वीडियो मुझे सेंड कर देना, ठीक है। मैं उसको अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा, इंस्टाग्राम में शेयर कर दूंगा, दिखाएगा हाँ आप लोग का एग्जाम कैसा गया कैसा नहीं, या फिर आप लोग क्या बोलना वीडियो में कि आप लोग एग्जाम कैसा गया, हमारे चैनल से लाभ हुआ कितना, और आप लोग जो हमारे चैनल के बारे में, आप अपने चैनल के बारे में, basic knowledge के बारे में क्या बोलना चाहते हो वो भी बोल सकते हो, ठीक है। जो भी आप शब्द बोलना चाहते हो वो बोल सकते हो, कुछ जो आपके मन में वो बोल सकते हो, ठीक है, मेरे प्रति, मेरे चैनल के प्रति, आपके हम सब के प्रति, ठीक है। तो सभी को ही उस वीडियो मुझे कहाँ पर टेलीग्राम में शेयर कर सकते हो। टेलीग्राम में कैसे, तो डिस्क्रिप्शन में तो टेलीग्राम का लिंक है दोस्तों, वहाँ पे मुझे पर्सनली जाके जाना है, वहाँ पर जो मेंबर है, जो एडमिन है, एडमिन यानी मैं जो हूँ वहाँ पर सेंड कर सकते हो, या फिर आप लोग इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन दिया है, वहाँ डायरेक्ट जाके आप मुझे वीडियो सेंड कर सकते हो इंस्टाग्राम में भी, ठीक है। तो इंस्टाग्राम में सेंड करना ज़्यादा बेटर हो जाएगा। तो सभी को ही दोस्तों जो कर, जहाँ से भी आप लोग झारखंड के हर एक कोने कोने से विद्यार्थी हो तो आप लोग मुझे सेंड कर सकते हो, ठीक है, और उससे मुझे बेहद खुशी होगी वो आप लोग ऐसा वीडियो करोगे तो। चलिए ठीक है, तो इसलिए चूंकि हर स्कूल में तो जा नहीं सकता मैं, इसलिए मैं ये चीज़ बोल रहा हूँ, तो आप लोग वो चीज़ कर सकते हो, ठीक है। बाकी एग्जाम का तैयारी बढ़िया कर सकते हो। अब मैथ में धुआंधार तरीके से लगेंगे हम लोग, ठीक है दोस्तों। चलिए एग्जाम की तैयारी में लग जाइए। अब मैथ का बारी है, किसके कितनी तैयारी है। चलो love you all, thank you all of you, इतना ही। फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।